Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, ग्रैंड एल्डर बोलती है कि जो बैटल है स्काई साउथ बोन टावर में, उसमें हमारा जो वीजी और फेंगलोंग था वो मारे गए हैं जुआनियन रेस के हाथों। हमारे जो जीतने के चांसेस है वो कम है। तो मैं ये होप करती हूँ कि इस टाइम Luo Zheng हमारे लिए फाइट करेगा। तो एपिसोड नंबर 497 की स्टार्टिंग होती है। Luo Zheng बोलता है हाँ मैं कुछ ज्यादा इंटरेस्टेड हूँ। जो एल्डर होता है एक, वो बोलता है अगर जेंगर चाहता है मतलब स्ट्रॉन्ग बनना और डिसोलेट god सिस्टम को कल्टीवेट करना इस वर्ल्ड में, तो हम इसे शॉर्टकट देंगे ताकि ये अपनी ब्लड की पावर को पूरी तरह से दिखा सके सभी को। ये तब तक ही फाइट कर सकता है जब तक इसकी सेफ्टी इंश्योर होगी। ग्रैंड एल्डर बोलते ठीक है मैं समझती हूँ। वो फिर बोलती है कि जुआनियन रेस को आने दो। दूसरा बोलता है कि ठीक है। तभी कुछ ही टाइम के बाद जुआनियन रेस का जियान जी आ जाता है जो कि मिड रैंक डिसोलेट god होता है। वो बोलता है इसे पकड़ लो, ये लेटर है चैलेंज का हमारे रेस की तरफ से। वो लेटर बिल्कुल ही ग्रैंड एल्डर के पास पहुंच जाता है और ग्रैंड एल्डर उसे पकड़ लेती है। एक इंसान बोलता है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम ग्रैंड एल्डर से कैसे रूड हो सकते हो। जो ग्रैंड एल्डर होती है वो बोलती है कि तुमने ऑलरेडी अपने कैंडिडेट्स को डिसाइड कर लिया है, तुम कुछ ज्यादा कॉन्फिडेंट हो। वो इंसान बोलता है कि जो मेरी रेस है वो इस वर्ल्ड की रूलर है, तो ऑफ कोर्स हम कॉन्फिडेंट है। हमने 5 लोगों को इस फाइट में रखा है, पर मेरे ओपिनियन में ये सिर्फ वेस्ट ऑफ टाइम ही है। मैं जियान ली अकेला काफी हूँ तुम्हें मारने के लिए, मतलब बाकी तुम्हारे जो वॉरियर्स हैं उन्हें। जो एल्डर होता है नाइन ली रेस का एक, वो बोलता है तो अच्छा तुम जियानजी हो जुआनियन रेस के। दूसरा बोलता है तो इंटरेस्टिंग है, तुम्हारी रेस ने तुम्हें क्यों सेंड किया लेटर को सेंड करने के लिए, तुम्हें मरने से डर नहीं लगता। जियानजी बोलता है मेरे जो फादर उन्होंने बोला है कि किसी की भी हिम्मत नहीं यहाँ पे मेरे को हर्ट करने की। जो एल्डर होता है वो बोलता है सच्ची, मैं तुम्हें यहीं पे मार देता हूँ। जियानजी बोलता है कि तुम ट्राई कर सकते हो। एल्डर बोलता है ठीक है। ग्रैंड एल्डर बोलते है वेट करो, जुआनियन रेस के लोगों ने हमारे लोगों को मारा है एंशिएंट वेस्टलैंड में, जैसे कि एग्रीमेंट है वो अलाउड था, पर अगर हम यहाँ पे से मार देंगे तो ये सही नहीं होगा। एल्डर बोलते पर ग्रैंड एल्डर बोलती है कि मैं तुम्हारी लेटर को रिसीव कर दिया चैलेंज के 3 मंथ के बाद जो मेरी 9 ली रेस है वो तुम्हारी बैटल को एक्सेप्ट करेगी, अब तुम यहाँ से जा सकती हो। जियानजी बोलता है कि मैं ये होप करता हूँ कि तुम्हारे जो लूजर हैं रेस के वो मेरे को डिसअपॉइंट नहीं करेंगे इस बैटल में। वो हंस रहा होता है। Luo Zheng सोच रहा होता है कि ये कुछ ज्यादा घमंडी है, जो पास्ट में लोग मिले थे मेरे को ये उन्हीं की तरह ही है, मेरे को इसे सिखाना पड़ेगा लेसन अगर चांस मिलेगा तो। ग्रैंड एल्डर बोलती है वेट करो। जियानजी बोलता है क्या हुआ, वो पीछे मुड़ के बोलता है। ग्रैंड एल्डर आगे की तरफ जाती है और उसे बहुत जोर से चांटा मारती है। वो बोलती है कि तुम जुआनियन रेस के एनवॉय हो, मैं तुम्हें मार नहीं सकती हूँ, पर तुम कुछ ज्यादा रूड हुए अभी मेरे और मतलब मुझसे और मेरे लोगों से, तो मेरे को तुम्हें सिखाना पड़ेगा। यहाँ से चल जाओ और बिहेव करना सीखना, मतलब कैसे बिहेव करते हैं अपने एल्डर से। जियानजी बोलता है ग्रैंड एल्डर तुम सही बोल रहे हो, मैं तुम्हारे इस लेसन को याद रखूंगा। वहां से चला जाता है। एल्डर बोलता है ग्रैंड एल्डर ये पर्सन कुछ ज्यादा घमंडी था, तुमने इसे मारा क्यों नहीं। ग्रैंड एल्डर बोलती है कि नहीं ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, हमें इसके ऊपर गुस्सा नहीं करना चाहिए, मतलब करके कोई फायदा भी नहीं है, हमें बैटल के लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा जो कि आगे आने वाली है। वो फिर Luo Zheng के पास आती है और बोलती है कि तुम्हें कल्टीवेट करना पड़ेगा बाकी कैंडिडेट के साथ, मैं तुम्हें काफ़ी ज़्यादा cultivation रिसोर्सेज को दे दूंगी। आपसे तीन मंथ में तुम नाइनली रेस के बिहाफ में बैटल करोगे। Luo Zhang बोलते ठीक है। वो एक जगह पे जा रहे होते हैं। एल्डर बोलते हैं कि ये वेयर हाउसेज जो हैं यहाँ पे हम डिसोलेट बोन को स्टोर करके रखते हैं, ये मेन रिसोर्सेज है, यहाँ पे हम तुम्हें इन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं। Luo Zhang एक बोन्स के पाइल को देखता है, मतलब ढेर को, और बोलता है कि यहाँ पे तो कुछ ज़्यादा ही है, कुछ ज़्यादा डिसोलेट बोन्स यहाँ पे स्टोर करके रखी हुई हैं, यहाँ पे तो फिर कल्टीवेट करने की कोई चिंता नहीं होगी। एल्डर बोलता है वेल एग्जैक्टली सच नहीं है, ये जो डिसोलेट बोन्स है ये कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट नहीं है लाइनली रेस के लिए, क्योंकि जितने ज़्यादा डिसोलेट god पावर एक इंसान अब्जॉर्ब कर सकता है वो लिमिटेड होती है, मतलब ज़्यादा नहीं कर सकता है। हमें फिर बॉडी ट्रिबुलेशन फेस करना पड़ता है अगर जो डिसोलेट god पावर का अमाउंट है वो एक सर्टेन पॉइंट तक पहुंच जाए, मतलब जैसे हंड्रेड बोन्स एब्जॉर्ब करने की किसी की लिमिट होगी तो फिर जब वो हंड्रेड कर बैठेगा तो एक ट्रिब्यूशन आएगी उनके ऊपर, जैसे cultivation वगैरह में जाता थंडर गिरती है तो इसमें भी वैसा कुछ होगा। Luo Zhang बोलता है बॉडी ट्रिब्यूशन किस, किस तरह की ट्रिब्यूशन की तुम बात कर रहे हो? एल्डर बोलते तुम्हें बॉडी ट्रिब्यूशन के बारे में पता नहीं है। Luo Zhang बोलता है वेल मैंने अभी अभी डिसोलेट god देखा, मतलब ये बॉडी रिफाइनिंग का मेथड मैंने कभी इस तरह के मतलब बॉडी ट्रिब्यूशन के बारे में नहीं सुना है। एल्डर बोलते कि डिसोलेट god सिस्टम को कल्टीवेट करना, इसमें सिर्फ तुम बॉडी को ही रिफाइन नहीं करते हो, अगर तुम इसे अच्छी तरह से कल्टीवेट करो तो तुम अदर शोर रेलम में पहुंच सकते हो। जो डिसोलेट god सिस्टम है उसे एंशिएंट god cultivation मेथड भी बोला जाता है। Luo Zhang बोलता है कि मैं अदर शोर रेलम में पहुंच सकता हूँ सिर्फ डिसोलेट god सिस्टम को कल्टीवेट करने से। एल्डर बोलता है हाँ तुम सही बोल रहे हो, ये ग्रैंड एल्डर ने हमें सिखाया है। Luo Zhang बोलता है तो मदर वर्ल्ड में लोग इस cultivation सिस्टम को क्यों नहीं यूज करते हैं? एल्डर बोलता है वेल, तब दूसरा एल्डर वहां पे आ जाता है बोलता है कि क्योंकि ऐसे cultivation रिसोर्सेज मदर वर्ल्ड में बचे ही नहीं है, तो उन वॉरियर्स के पास कुछ भी मतलब है ही नहीं तरीका, तो वो ग्रैंड वर्ल्ड cultivation मेथड को अब प्रैक्टिस कर रहे हैं एंशिएंट god cultivation मेथड की जगह। Luo Zhang ये सुन के मतलब चुप हो जाता है, फिर मुड़ के बोलता है इसका मतलब पहले मदर वर्ल्ड में भी काफी ज्यादा डिसोलेट बोन्स थी क्या? शायद उन सभी ने डिसोलेट बोन्स को अब्जॉर्ब कर लिया होगा मदर वर्ल्ड में, फिर वही एंशिएंट god बने जो वॉरियर ने अब्जॉर्ब किया था। अब जो लोग हैं वहाँ के उनके लिए डिसोलेट बोन्स बची नहीं है cultivation एज अ रिसोर्स, तो उन्होंने एक नया तरीका बनाया ग्रैंड वर्ल्ड cultivation मेथड, जिसे ट्रू god सिस्टम बोला जाता है। क्या मैं सही बोल रहा हूँ? एल्डर बोलता है हाँ ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम तुमसे, क्योंकि तुम ग्रैंड चिफ्टन के ग्रैंडसन हो, तुम्हारा नॉलेज अमेजिंग है। मदर वर्ल्ड में भी एक वेस्टलैंड था, इसी वर्ल्ड की तरह वहां पे भी कुछ ज्यादा डिसोलेट बोन्स होती थी, पर अब वो पूरी तरह से खत्म हो गई हैं, सभी ने यूज कर ही ली हैं। Luo Zhang बोलता है कि ये डिसोलेट बोन्स आई कहाँ से मदर वर्ल्ड में, और इस वर्ल्ड में भी कहाँ से आई ओरिजिनली? एल्डर बोलता है मुझे पता है तुम इस क्वेश्चन को पूछोगे, ये जो मैटर है ये कियोस एशियंट गॉड्स को इन्वॉल्व करता है, ये अल्टीमेट क्वेश्चन है पूरे कियोस का। मदर वर्ल्ड में कुछ जीनियसेस हैं जो कि मतलब इन क्वेश्चंस को फाइंड कर रहे हैं, काफी साल लगा दिए उन्होंने। जो बिहेवियर होता है कियोस एशियंट गॉड्स का वो हमेशा अनप्रेडिक्टेबल होता है, मतलब हम पता नहीं लगा सकते हैं वो क्या करेंगे और क्या नहीं। स्पेशली अगर हम जू की बात की जाए, जू जो है वो ऐसा कियोस एंशिएंट god है जिसने ये प्रिजन बनाई हुई है जहाँ पे हम हैं, और वो एक्सट्रीमली पावरफुल है। पर जब भी वो यहाँ पे आता है मतलब डिसेंड करता है तो वो कुछ ज्यादा अजीब अजीब सी घटनाएं लाता है यहाँ पे। Luo Zhang बोलता है हाँ मैं समझता हूँ।
एल्डर बोलता है कि ये जो बोन्स है इन्हें एज अ बैकअप बोला जाता है। हमारी जो बोन्स हैं वो इसी वर्ल्ड में कहीं छुपी होंगी। लूजंग बोलता है बैकअप। एल्डर बोलता है हाँ, हर एक जो ज़ोंबी है वो एक लिविंग क्रिएचर को दर्शाता है कि उसके अंदर जब वो ज़ोंबी मरता है तो एक स्केलेटन एंशिएंट वेस्टलैंड में आ जाता है। पर ये जो ज़ोंबीज हैं ये सिर्फ हमारे बैकअप ही हैं और ये इम्पॉसिबल है जानने के लिए कि तुम्हारा बैकअप क्या है। लूजंग बोलता है अच्छा, पर जू ने ऐसा किया क्यों? एल्डर बोलता है मुझे भी नहीं पता, ये कुछ ज़्यादा पेनफुल है एंशिएंट god cultivation मेथड को यूज़ करना। अगर हम उस चीज़ को एक्सेप्ट करें जो कि एंशिएंट टाइम में बोला गया है तो हम अपनी बॉडी की स्ट्रेंथ को सी ऑफ ट्रू मीनिंग को पास करने के लिए भी यूज कर सकते हैं और अदर शोर रेलम में पहुंचने के लिए। पर कोई भी लिविंग बीइंग सक्सेसफुल नहीं हुआ इस वर्ल्ड में इस मेथड को यूज करके। अगर तुम करना चाहते हो तो तुम कर सकते हो, हम अपने बेस्ट करेंगे तुम्हें पावर प्रोवाइड करने के लिए और हेल्प करने के लिए। लूजंग बोलता है कि मैं किसी भी प्रॉब्लम को फेस करूंगा, अगर मैं पेन को फेस करूंगा तो एक तरह से मैं स्ट्रॉन्गर बनूंगा। एल्डर बोलता है कि अच्छा बोल रहे हो तुम डाइवान, लूजेंग को एब्जॉर्ब करने दो डिसोलेट बोन्स को, जब बॉडी ट्रिब्यूशन आएगी तो इसे टेन शेयर ब्लड डिसोलेट बोन्स का दे देना। डाइवान बोलता है कि दस शेयर ब्लड डिसोलेट बोन का क्या ये इंड्योर भी कर सकता है, सह भी पाएगा? ग्रैंड एल्डर ने सिर्फ तीन ही यूज किए थे। एल्डर बोलता है पहले वाला कि इसकी बॉडी डिफरेंट है हमसे, मुझे पता नहीं कि इसने किस तरह से अपनी बॉडी को कल्टीवेट किया है, पर ये ऑर्डिनरी इंसान से काफी स्ट्रॉन्गर है, ये हैंडल कर सकता है, इसे नूहांग केव में लेके चलो। डाइवान बोलता है ठीक है। एल्डर वहां से जा रहा होता है, गायब हो रहा होता है और बोलता है तुम्हें चिंता नहीं करनी है, हम सभी तुम्हें देख रहे हैं, तुम हमारी नाइन ली रेस की होप हो। फिर हमें नाहुआंग केव का सीन दिखाता है। वहाँ पे डायवान बोलता है कि ये नाहुआंग केव है, यहाँ पे कुछ ज़्यादा गैप्स हैं इस केव में, ये डिसोलेट god की पावर को ट्रांसफर करने के लिए यूज होते हैं। सेकंड फ्लोर पे काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो कि कंटिन्यूसली एक्सट्रैक्ट करते हैं डिसोलेट god की पावर को डिसोलेट बोन से और फिर ट्रांसफर कर देते हैं इस केव में। देना मतलब इस केव में ऐसे इंसान है जो कि पावर को एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर किसी पर्टिकुलर इंसान को देते हैं उस एनर्जी को। एल्डर बोलता है कि जो नाहुआंग केव है वो cultivation की एफिशिएंसी को इंक्रीज कर सकता है। चैंगवी माजू और बाकी जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पे कल्टीवेट कर रहे हैं। अब मैं तुम्हारे लिए प्रिपरेशंस बना देता हूँ। डायवान बोलते कि वी कोंग प्लीज डाओमो को बोलो कि इस केव को छोड़ के चल जाए, जो प्लान है वो चेंज हो गया है। वो इंसान बोलता है एल्डर डायो ये सही नहीं होगा, एल्डर चुन का अपना ओपिनियन नहीं होगा क्योंकि डाओ मो जो है वो उसका सन है। डायमो बोलते कि लूजेंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस चैलेंज के लिए, सब कुछ इसी के ऊपर है, ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, जैसा मैंने बोला वैसा करो। वीकोंग जो होता है मैनेजर नोहांग केव का, वो बोलता है ठीक है। तभी डुओमो वहाँ पे आ जाता है और बोलते हैं डायवान क्या कर रहे हो तुम? डायवान बोलते जो प्लान है वो हमने चेंज कर दिया है, तो ये प्लेस हम लूजेंग को देंगे। डायमो बोलता है किसी और को देंगे, लूजेंग को? मैं सभी नाइन ली रेस के मेंबर्स को जानता हूँ, कौन है मेरे अलावा क्वालिफाइड, क्या तुम इसके बारे में बात कर रहे हो? डायवान बोलता है हाँ एग्जैक्टली। चेंगवी वहाँ पे आ जाता है और बोलता है हेलो ब्रदर लूजेंग, तुम भी यहाँ पे हो? चेंगवी बोलते हैं डायमो हमारी रेस ने एक्टिवेट कर दिया नाहुआंग केव को ताकि हम कल्टीवेट कर सके और ज्वानन रेस के अगेंस्ट में जीत सकें। लूजेंग तुमसे ज्यादा स्ट्रॉन्गर है तो तुम्हें अपने प्लेस को इसे देना पड़ेगा। डायमो बोलते हैं मेरे से ज्यादा स्ट्रॉन्गर है, ये आउटसाइडर है जिसने ब्लड ट्रांसफ्यूजन से ब्लड रिसीव किया होगा नाइन ली रेस का, ये कैसे मेरे से पावरफुल हो सकता है? मैं ऐसे इसे नहीं जाने दूंगा, अगर ये अंदर जाना चाहता है तो इसे मेरे को डिफीट करना पड़ेगा। लूजेंग बोलता है अच्छा ठीक है फाइन। चैंग भी सोच रहा था मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि लूजेंग इतनी आसानी से एग्री कर लेगा, मैं भी देखना चाहता हूँ कि कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। वो एक दूसरे के सामने होते हैं, जो डाई यू होता है वो बड़ा हो जाता है, वो बोलता है अब तुम्हारी टर्न है। लूजेंग बड़ा नहीं होता है और वो अपनी साउल पावर को यूज करता है। डायमो बोलता है तुम अपनी साउल पावर को यूज कर रहे हो, ये चीटिंग है। तब एक लड़की वहां पे आ जाती है जो कि माजू होती है, वो मिड रैंक डिसोलेट god होती है। वो बोलती है वेल वेल कौन फाइट कर रहा है डुओ मुंह के साथ? चेंग भी बोलते हैं कि माजू तुम भी यहाँ पे हो, ये लूजेंग है, ये वही इंसान है जिसने मेरे को बचाया था। वो लड़की बोलती है तो अच्छा ये वो है, ऐसा लग रहा है इसने अपनी साउल अटैक को यूज किया, ऐसे तो डूमा हार नहीं जाएगा। चेंग भी बोलता है मुझे भी लगता है उसने तीन ज्वानन गार्ड्स को हरा दिया था इसी मूव को यूज करके। वो लड़की बोलती है तो कुछ ज्यादा इंटरेस्टिंग है, मैं ये सोच रही हूँ कि मैं इन साउल अटैक्स को रोक पाऊंगी कि नहीं अगर मैं फाइट करूँ इसके साथ। तो लूजेंग सामने उत्तर बोलता है कि चीटिंग, किसने बोला कि मैं अपनी साउल पावर को यूज नहीं कर सकता हूँ बैटल में? डामो बोलते कि अपने डिसोलेट god पावर को यूज करो अगर तुम्हारे पास हिम्मत हो तो। लूजेंग बोलते ठीक है अगर तुम ऐसा चाहते हो तो मैं वही करता हूँ, मैं अपनी पूरी फिजिकल स्ट्रेंथ को यूज करता हूँ। लूजेंग वेल बड़ा हो जाता है और साथ में अपनी स्टार्स की पावर को भी यूज कर रहा होता है। सो गाइस एपिसोड नंबर 497 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करनी, भी लाइक कर दो, शेयर करो दोस्तों साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो।